तो लगातार भेड़े का अतंग बना हुआ है कोशांबी में खबर है जहां पर यमुना के तराई वाले इलाके में भेड़िया दिखा है विबार हूनी की चलते भाग भी नहीं पा रहा है लोगों ने वीडियो बना कर सूशी मिडिया पर वारल किया है महेवा घार थाना इलाके में यमुना के तराई इलाके का बताया जा रहा है ये वीडियो जहां पर हम आपको दिखा रहे हैं ये तस्वीरे बताया जा रहा है कि यमुना के तराई इलाके में भेड़िया दिखा है बेमार हूनी की चलते भाग भी नहीं पा रहा है लोगों ने के लिए इस वक्त दारा सिंग फॉल लाइन पर महरसाज उड़ गए है आप दारा क्या जानकारी मिल रही है इसे लेकर जिके पिछले तीन दिनों से जिस तरह से आदम खोर भेडियों के द्वारा लगातार हमले किये जा रहा है जिसमें बच्चे समेथ चार लोग जश्मी हु लाके में देखा गया है वहां आसपास लोगों को हुजूम लग जाता है लेकिन हैरानी के बात है कि इस मामले की कानों कान बना कभी वन विभाग को नहीं चलिए वन विभाग अधिकारी सीधा सीधा इस मामले में पल्ला जारता है कि इस मामले की यमजाज करेंगे उसके ब पूरी तरह से लापर वाही बरत रहा है अभी जिन जिन गाउं में भेडियों के द्वारा हमला किये जाने के दावा ग्रामिल कोर से किया गया है वहाँ पर पिंजले भी नहीं लगाएगा लेकिन इस बीचे बड़ी खबार है कि डियम ने इस पूरे मामले पर संग्यान लिया है डियम ने कोशामभी के डियेफो राम सिंग यादो सी रिपोर्ट तलब किये है कि जिन जिन गाउं में जंगली जानवरों के द्वारा अतैक किये गए है या दिखाई दिये गए है वहाँ पे आपके अस्तर पर क्या कारवाई की गई है राहत बचाव कूपाई वहाँ पे क्या किये गए या इस संबन में स्वास्ति विभाट को आपने पत्र जारी किया है कि जिन लोगों को काटा है किस जानवर के ओकाट में कि निसान तित तमाम बिंदूओं पर डियम ने रिपोर्ट मानी ऐसा माना जा रहा है कि जली इसमें आगे आतंग की वेडियो के खिलाप एक बड़ी कार कई बार ऐसा हुआ है कि भेडिये के डर से लोगों ने सियार को मार दिया है तो इस तरह की खबरे इस तरह के वीडियो भी लगाता है रहा है तो कब अब क्या जब इस वीडियो को देखा गया है तो क्या वन बिभाट की कोई टीम वहां पहुंची है क्या ठीकि बन लोगों पीट पीट कर मार डाला जिसमें गाववालों ने दावा किया बेडिया था ये तमाम कारवाई की जानी चाहिए लेकिन तमाम जो जिम्मेदारियां ये अपने जिम्मेदारों से कहीं नहीं हैं इका हमला हुआ, एक हमले में बच्चा भी घायल हुआ है, ये कल देरात आज सूबही की खबर है, दो भेडिये एक साथ दिखाय दिए हैं, एक जगा पर उनके लोकेशन को ट्रस किया क्या है, एक जगा पर भेडिया खेत में भागता दिखाय दिए, ड्रोनसे भी भेडिये के अब राइश में मैसी ब्लॉक में जहां पर भेडियों की दर्शत है वहां पर सोलर लाइट्स और दर्वाजे घरों के लर्व कवाये जा रहे हैं तीस से प्रभावत गाउं में प्रशासन लुकों को बचाने के लिए युद्वस्तर पर काम कर रहा है आपको दिखाते हैं कोलैला गाउं में ग्राउंड रिपोर्ट जहां पर तीन अगस्त को मेडिये ने एक बच्चे को शिकार बनाया और इसके बाद वहां के क्या आलब है कि यहां पर घटना हुई थी हमको लगता है कि जब जुलाई के बाद अगर कोई पहली घटना हुई तो तीन अगस्त को यहीं हुई सबसे पहली घटना उसके बाद से बिर एक के बाद एक कई घटनाएं हुई दस घटनाएं हो चुकि यह मार से लेकर अब तक जिसमें से न आपने क्या विवस्था आए कि यह समय जहां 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 जो भी घटना इस तरह की हो यह हैं मापे जो दर्वाजे जिस घरों में नहीं उनको चिनित के द्रवाजे लगवाय जा रहे हैं और जो हां लाइटे जैसे कि आत्म लाइट चली जाती है उसके लिए सोलर लाइटे ज समझे कि करीब 300 दरवाजे जो है सभी घाओं में लगवाय जा रही है अच्छा हाँ मास्क लाइट दिखो यहां पर इसकी बुनियाद बन गई है और हाइव मास्क लाइट भी यहां पर लगाई जाएगी इसकी रोशनी और दोदा तेज होगी एक सोलर लाइट यहां लगी जा रही है ताकि यह गली पूरी दिखाई जा सके और चारों तरफ रोशनी रहे कभी गाओं में जो बिजली गुल हो जाती है वह बहुत बली समस्या होती है और हमको लगता कि घटना हुई आप बताने कि पांच बज़े के आसपास उनकी माताजी बता रहे हैं कि पांच ब पांच बाइदा उसा करके धेडिया हमला कर रहा है यही है इस तरह का थोड़ा सा हुआ होगा मालीजी कभी-कभी जायर चले रात में चली जाती है तो इस तरह सा बता रहे हैं कि इस तरह से आप से पहले कभी आथी गटना को छेत में आपने नहीं हो रहे थी तो सब लोग निश्चिन तरहते थे लेकिन जब इस ते गटना है हो लेगे तब लोग फुरा सचेत हुए तब लोग जो है एक्टिव हैं तब से हम लोग जितने भी जाग रुकता रात को लोग हम लोग डूटी लगे हुए हैं फूरा प्रिशासान लगा हुए नोडल अजिकाय लगे ह हुए हैं टीम बनाई हुए हैं जो कि पूरे गाहों गांचेत में जो है लोग जागू करकर के सबको अंदर सोने के लिए चट पर सोने के लिए और रुकते हैं आप चोड़ा से ब्रेक के लिए चलता से रूंके